आदित्य भरद्वाज जी। राधे राधे महाराज जी। महाराज जी, जीवन में तनाव होने का मूल कारण क्या है? उसे पहचानना कैसे जा सकता?
अज्ञान अज्ञान, भ्रम। उसी अज्ञान भ्रम से हमारे अंदर कामनाएं उत्पन्न होती हैं, और जब कामनाओं की पूर्ति नहीं होती तो हमारे अंदर असंतुष्टता आती है। हमारे कामा संजायते क्रोधा, हमारी बुद्धि मलिन होने लगती है। कामनाओं की पूर्ति में भी लोभ जागृत होता है और भोगने की इच्छा जागृत होती है। कामना की पूर्ति में बाधा पड़ने पर क्रोध जागृत होता है। क्रोध हमारी स्मृति को छीनता है, स्मृति में मूढ़ता आती है, बुद्धि नष्ट हो जाती है। बस वो तनाव जिसे डिप्रेशन कहते हैं ना, तो डिप्रेशन होना शुरू हो जाता है। विषया, विषयों का जो चिंतन है यही नाश की जड़ है। और अज्ञान के कारण हमको ऐसा लगता है कि यदि हमें मनमानी विषय भोगने को मिल जाए तो सुखी हो जाए। देखो, हम है जो धन प्रिय है ना, वो धन नहीं प्रिय है, धन से विषय मिलते हैं इसलिए प्रिय है। अगर रुपया प्रिय हो तो उसकी कोई खास बात है, रुपया प्रिय नहीं है, रुपया से सामग्री मिलती है, हम जो चाहे वो भोग सकते हैं, जहां चाहे जा सकते हैं। रुपये का प्रयोग प्रिय है, इसलिए रुपये की मान्यता है। अब वो प्रयोग क्यों प्रिय है? क्योंकि मन और इंद्रियां उसे अच्छा अच्छा मानती हैं कि ये भोग लूं, ये देख लूं, ये छू लूं। तो मन और इंद्रियां जिनके पास ये सब भोग हैं उनके क्यों नहीं तृप्त हो गए? मान लो अपने पास तो है नहीं, लेकिन वो चीज किसी के पास है, वो क्यों नहीं तृप्त हो गया? तो इसका मतलब है कि हमको ड्रामे में फंसाया गया, अज्ञान में फंसाया जा रहा है। बार बार भोगो, बार बार देखो। देखो, इस संसार का सबसे बड़ा सुख कहाँ निहित किया गया है? निहित माने स्थापित किया गया है। आप दिमाग में अपने ढूंढो, दिमाग में ढूंढ के जब आओगे तो इंद्री भोग केवल सबसे बड़ा सुख है। आप देख लो, सब अपने दिमाग में देखो, मैं पढ़ लिख करके अच्छा नौकरी करूं या व्यापार करूं, खूब धन कमाऊं, धन कमाकर मकान बनाऊं और सुंदर ब्याह करूं, खूब खाने पीने की सामग्री हो, बढ़िया हमारे पास मित्र हो जो हमारी अर्धांगिनी हो, मन मानी जो मैं चाहूं वैसा भोगूं। लेकिन ये सब है किसी के पास जैसा तुम सोच रहे हो, इससे भी अच्छा है किसी के पास, लेकिन वो भी तृप्त नहीं है। विडंबना है कि जिस शरीर को देखकर तुम चाहते हो ऐसा हो तो मैं सुखी हो जाऊं, उसी को कोई भोग रहा है और वो उधर से निरपेक्ष, वो किसी तीसरे की तरफ देख रहा है, और वो तीसरा जिसके ऊपर वो चौथे की तरफ देख रहा है। यह है क्या? बड़ा सूक्ष्म विषय है, अगर इसको देखा जाए तो यह है क्या? बोले अज्ञान। ये सबका मूल जड़ अज्ञान है जिसमें हम फंस रहे हैं।